किरणाकृति का उपयोग जब वस्तु अंतर्गोल भिंग के सामने रखने से मिलने वाले प्रतिबिंब का स्थान, आकार, अभिमुखता और प्रकार जानने के लिए कर सकते हैं। किरणाकृति से हम प्रतिबिंब का स्थान, आकार जान सकते हैं, फिर भी इसकी संख्यात्मक जानकारी नहीं मिल सकती। ऐसी संख्यात्मक जानकारी पाने के लिए दर्पण के समीकरण और आवर्धन समीकरण इस्तेमाल करना जरूरी होता है। दर्पण का समीकरण वस्तु का अंतर डीओ, प्रतिबिंब का अंतर डीआई और नाभीय अंतर एफ का मात्रात्मक संबंध दिखाता है। एक छेद एफ बराबर एक छेद डीओ अधिक एक छेद डीआई। आवर्धन का समीकरण गोलीय दर्पण द्वारा होने वाले आवर्धन को प्रतिबिंब की ऊंचाई एच आई और वस्तु की ऊंचाई एच ओ के अनुपात द्वारा दर्शाते हैं। यह समीकरण ऐसे लिखा जाता है, m बराबर एच आई छेद एच ओ बराबर डी आई छेद डी ओ। ये दोनों समीकरण अगर हम जोड़कर देखें तो वस्तु का अंतर, ऊंचाई और नाभ्यांतर मालूम होने से प्रतिबिंब का अंतर और ऊंचाई हम बता सकते हैं। प्रयोग, नाभ्यांतर 15 सेंटीमीटर वाला अंतर्गोल भिंग लिया। टी आकार का अक्षर जिसकी लंबाई और ऊंचाई 2 सेंटीमीटर हो, एक काले कागज पर काटकर ऊपर से ट्रेस पेपर लगाया। यह हमारी वस्तु है। समान प्रकाश स्रोत मिलने के लिए हमने ऐसा किया। यह अक्षर एक बड़े पेटी को लगाया जिसमें मोबाइल फोन लगाया जाएगा। हम मोबाइल फोन का उपयोग टी अक्षर के पीछे प्रकाश स्रोत जैसा करेंगे। समीकरण से प्रतिबिंब 30 सेंटीमीटर अंतर पर बनेगा। प्रतिबिंब वास्तव उल्टा और वस्तु जितने आकार का होगा। इस बार आवर्धन एक होगा क्योंकि प्रतिबिंब और वस्तु एक जैसे हैं। भौतिक शास्त्र के अनुसार संख्यात्मक मूल्य के पहले अधिक या ऋण चिन्ह होने से उस राशि की दिशा दर्शाता है। वस्तु के प्रतिबिंब के लिए ऋण मूल्य हमेशा उल्टा प्रतिबिंब दर्शाता है। दर्पण के समीकरण के लिए चिन्ह के प्रमाण देखते हैं। नाभ्यांतर अधिक होगा अगर भिंग अंतर्गोल है, नाभ्यांतर ऋण होगा अगर भिंग बहिर्गोल है। प्रतिबिंब का अंतर डी आई अधिक होगा अगर प्रतिबिंब वास्तव है और वो भिंग की वस्तु की बाजू में होगा। प्रतिबिंब का अंतर डी आई ऋण होगा अगर प्रतिबिंब आभासी और भिंग के पीछे होगा। प्रतिबिंब की ऊंचाई एच आई अधिक होगी जब प्रतिबिंब सीधा और आभासी होगा। प्रतिबिंब की ऊंचाई एच आई ऋण होगी जब प्रतिबिंब उल्टा और वास्तव होगा। बहिर्गोल भिंग के लिए बहिर्गोल भिंग का नाभ्यांतर हमेशा ऋण होता है।
और प्रतिबिंब का अंतर भी ऋण होता है। विपथन का मतलब अपेक्षित या उचित क्रम से हटकर कार्य। गोलीय दर्पण में ऐसे विपथन होता है। कोई भी दर्पण जो गोलीय होते हैं, उनमें स्वाभाविक दोष होता है। उन पर आपती होने वाले एक ही जगह से निकलने वाले प्रकाश को निश्चित बिंदु पर केंद्रित नहीं कर पाते हैं। ये दोष ज़्यादा उल्लेखनीय होता है जब प्रकाश किरण दर्पण के बाहरी किनारे पर गिरती है। जो किरण दर्पण के बाहरी किनारे पर गिरती है, वो एक निश्चित स्थान पर केंद्रित नहीं होते, जैसे प्रकाश अंदर की ओर गिरने से होता है। फलस्वरूप गोलीय दर्पण से वस्तुओं के प्रतिबिंब ज़्यादातर धुंधले होते हैं। आकृति में छह आपती किरण दिखाए हैं जो मुख्य अक्ष को समांतर है और जिसका अंतर्गोल दर्पण से परावर्तित होता है। छह अनुरूप परावर्तित किरण भी दिखाए हैं। आकृति में हमें नज़र आता है कि अपेक्षित या उचित क्रम से हटकर विपथन होता है। अंतर्गोल दर्पण के बाहरी, यानी ऊपरी और निचली किनारे पर गिरने वाली आपती किरण नाभि से नहीं जा सकती है। इसको अपेक्षित या उचित क्रम से हटकर विपथन होना कहते हैं। गोलीय दर्पण का विपथन निकालने के लिए अलग आकार के दर्पण उपयोग में लाए जाते हैं। साधारणतः परवलयिक दर्पण से नुकीला और स्पष्ट प्रतिबिंब बनता है, जो गोलीय दर्पण से बनने वाले प्रतिबिंब जैसे धुंधले नहीं होता। सारांश, हमने दर्पण का समीकरण, अंतर्गोल और बहिर्गोल दर्पण के लिए प्रतिबिंब का आकार और अंतर ढूँढने के लिए किया। ये चुनौती लीजिए। उल्टा प्रतिबिंब का आवर्धन जब दो होता है, तब वस्तु 22 सेंटीमीटर दूरी पर अंतर्गोल और बहिर्गोल दर्पण के सामने रखी है। प्रतिबिंब का अंतर और नाभि अंतर तय कीजिए।